आज रिलीज़ हुआ पवन सिंह का छठ गीत और आपको बता दें कि ये छठ गीत बहुत ही खूबसूरत है। जी हाँ, लेट रिव्यूज़ के लिए हम माफ़ी चाहते हैं, लेकिन आपको बता दें कि ये रिव्यूज़ देर आए दुरुस्त आए वाला है। जी हाँ, चार घंटे में वन मिलियन व्यूज़ पहुंचा है और आज ही खेसारी लाल यादव का भी एक छठ गीत रिलीज़ हुआ है और यकीन मानिए वो छठ गीत भी बहुत बेहतरीन है। उसे, उस छठ गीत को अगर आप देखेंगे तो आपको एक इमोशनल टच मिलेगा। लेकिन हम बात यहाँ पहले पवन सिंह के छठ गीत की करेंगे और फिर बाद में खेसारी लाल यादव के। तो आपको बता दें कि पवन सिंह का जो छठ गीत है, अगर आपने सोनू निगम को कभी भी सुना है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि सोनू निगम जैसा सुपरस्टार सिंगर को आपने अभी तक सुना ही नहीं होगा। तो उनकी सिंगिंग को अगर आपने सुना होगा तो वो बहुत ही वर्सेटाइल सिंगर हैं। वो जितना बेहतरीन किशोर कुमार को गाते हैं, उतनी ही बेहतरीन से वो मोहम्मद रफ़ी को भी गाते हैं और आज की जनरेशन को भी वो उतनी अच्छी और उतने ही सूदिंग वे में फॉलो भी करते हैं। लेकिन भाई हम चौंक तब गए क्योंकि हमें बेसब्री से इंतज़ार था कि इन्हें कितना मैच कर पाते हैं पावर स्टार। तो आप यकीन नहीं करेंगे कि सोनू निगम और पवन सिंह के इस कॉम्बिनेशन में पवन सिंह कहीं से कम नहीं लग रहे थे सोनू निगम से। और तो और हम ये इसलिए नहीं कह रहे हैं कि पवन सिंह भोजपुरी में बहुत ही अच्छा गाते हैं, लेकिन अगर आप पवन सिंह के फैंस नहीं हैं फिर भी अगर आप सुनेंगे तो आपको लगेगा कि दो बेहतरीन, दो अपने समय को रिप्रेजेंट करने वाले सिंगर गा रहे हैं और बहुत ही उम्दा गाया है पवन सिंह ने। ये इसलिए नहीं हम क्या फिर से दोहरा रहे हैं कि भोजपुरी में पवन सिंह गाते हैं और, और भोजपुरी में पवन से बढ़िया विकल्प कोई और नहीं है। हम आपको इसलिए नहीं बता रहे, हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि यहाँ आर्टिस्टों की बात हो रही है और बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा गाया है पवन सिंह ने। और वैसे ही वीडियो में हर्षिका पूनाचा जो इस गाने की हीरोइन है वो भी बहुत बेहतरीन लग रही हैं और सोनू निगम ने भी जिस तरह से पहली बार गाया है भोजपुरी में एक छठ गीत, वो, वो बहुत ही खूबसूरत है। और सोनू ने ये भी कहा है कि उन्हें पवन सिंह ने बहुत ही कोऑपरेट किया। ये बहुत ही अच्छी बात है कि सोनू निगम जैसे स्टार अब भोजपुरी की तरफ रुख कर रहे हैं, अब भोजपुरी के लिए गा रहे हैं। और तो और हो सकता है आने वाले दिनों में पवन के प्रयास से और भी बहुत बेहतरीन सिंगर आए। तो हम पवन के इस गाने को five out of four point five star देते हैं और ये कहते हैं कि keep it up Pawan Singh, आगे ऐसे ही बढ़ते रहिए और भोजपुरी का नाम ऊंचा कीजिए। अब बात कर लेते हैं खेसारी लाल यादव के गाने की। तो अगर आपने देखा होगा गाने को, तो गाने के बोल बहुत अच्छे हैं, लेकिन पिक्चराइजेशन में बहुत कमी है और इसे खेसारी को सुधारना चाहिए। ये सिर्फ इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि Khesari back to back work करते हैं और इस वजह से इस वजह से ये सारी कमियां आ जाती हैं। लेकिन हम आपको कहते हैं ये गाना भी बहुत बेहतरीन है, आप ज़रूर सुनिए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।